Jai Hind dear students, welcome to Captain Batra classes. Today we are going to do some more problems based on theory of probability in the continuation of the previous lecture. आज हम लोग बच्चों कुछ अन्य नई समस्याओं पर बात करेंगे। उसी के आगे, इसके पहले हम लोगों ने जो कुछ प्रॉब्लम्स किया था उससे आगे हम लोग कुछ और प्रॉब्लम्स को टेकअप करने जा रहे हैं। तो इस सीक्वेंस में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जो ले रहे हैं वो प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन परमुटेशन है, यानी जहाँ पे परमुटेशन का इस्तेमाल हम लोगों को करना होगा। देखिए इस क्वेश्चन में अगर आप देखें तो क्या लिखा है, six boys and six girls sit in a row randomly and find the probability that six girls sit together. Here you can see that हमारे पास जो है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, मैंने सिक्स ही बनाया हुआ है, यहाँ पर सिक्स और हैं, इसके आगे आप और आगे कंटिन्यू समझ सकते हैं। एक एज अ आपको पिक्चर प्रेजेंटेशन हमने कर दिया। तो इसमें ये कह रहा है कि six girls sit together, if you wish to find what is the probability that six girls sit together. तो अगर हमें इसको ये करना हो तो देखिए ये जो सिक्स गर्ल्स सिक्स बॉयज़ हैं, मैं अगर इस तरीके से समझूं कि we have twelve persons, six girls, girls आपके boys, boy one girl one, boy two girl two, इस तरीके से करते हुए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है सीक्वेंस हो, और इस तरह से बॉय ट्वेल्व गर्ल ट्वेल्व, हमने इस तरह से इस तरह ऐसे लिख लिया कि आपको दिखाई दे, ठीक है। तो there are twelve boy six and girl six, I I would write boy six and girl six, है ना, boy six girl six, because there are six girls and six boys, तो टोटल ट्वेल्व हो गए। अगर हम ये कहें कि in how many different possible ways they can sit, हाँ, total number of ways, total number of ways in which they can sit, total number of ways होगा factorial twelve. Why? Because there are twelve persons and they can sit in twelve factorial ways. बारह फैक्टोरियल तरीके से ये बैठ सकते हैं। क्वेश्चन ये है कि सिक्स गर्ल्स सिट टुगेदर, हमें ये जानना है कि छह जो गर्ल्स हैं वो साथ में कैसे बैठ सकती हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि सिक्स गर्ल्स सिट टुगेदर का केस कैसे होगा। तो आपका इवेंट ए है, आप ऐसे मान लीजिए कि let A is equals to event that, event that six girls sit together, six girls sit together. तो अगर मैं सिक्स गर्ल्स सिट टुगेदर की बात मैं करूं, सिक्स गर्ल्स सिट टुगेदर, तो हम सिक्स गर्ल्स को G one, G two, G three, G four, G five, G six, ये हमने इसको एक ब्लॉक मान लिया। ओके, जैसे ये एक ब्लॉक है, और रेस्ट बॉयज हम ले लेते हैं B one, B two, B three, B four, B five and B six. अगर ये सारी गर्ल्स को एक ब्लॉक, एक ब्लॉक को हम एक स्टार के बराबर मान लेते हैं, जैसे इक्विवेलेंट टू ये एक लेटर हो गया। अब सबको एक साथ ही रहना है ना, तो हमने एक मान लिया इनको, तो ये star B one, B two, B three, B four, B five और बी सिक्स, ये है ना। तो ये हमारे पास जो है इस तरीके का जो है फॉर्मेट आ जाएगा। If six girls sit together, यही हमारी घटना हमसे पूछ रहे हैं, तो कितने वेज में ऐसा हो सकता है, number of ways in which six girls sit together. तो ये हो जाएगा, देखिए ये सिक्स है और इसको एक ऑब्जेक्ट मान लीजिए, taking these six girls as one object, total number of object is seven, तो इन्हें हम सेवन फैक्टोरियल से अरेंज कर सकते हैं, है कि नहीं है। ये हम सात मान लेते हैं क्योंकि गर्ल्स एक साथ ही रहेंगी, चाहे वो यहाँ रहें, चाहे इसके आगे रहें, या बी टू बी वन के बीच में रहें, चाहे बी टू बी थ्री के बीच में, कहीं भी रहें, हम स्टार को कहीं भी ले जा सकते हैं, लेकिन जहां ले जाएंगे एक साथ ले जाएंगे। तो हम इसको एक करेक्टर मान करके टोटल कितने मान लेंगे, सेवन, तो ये सेवन फैक्टोरियल हो जाएगा। लेकिन फर्दर ये गर्ल्स आपस में तो अरेंज हो सकती हैं, रीअरेंज हो सकती हैं कि नहीं, आपस में इनके बैठने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। तो ये छवो गर्ल्स आपस में अरेंज कितने तरह से हो सकती हैं, इनटू फैक्टोरियल सिक्स वेज, क्योंकि यह साथ में हो सकता है। क्यों? क्योंकि since six girls, six girls may sit together, ये बैठ सकती हैं आपस में कितने तरह से, may sit together in factorial six ways, इसलिए ये हमारा फेवरेबल वेज हो गया। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए क्या हो जाएगा, फेवरेबल वेज कितना हुआ, factorial seven into factorial six upon total कितने लोग हैं, ट्वेल्व, और ट्वेल्व के ट्वेल्व आपस में कितने तरह से अरेंज हो सकते हैं, ट्वेल्व फैक्टोरियल। तो जस्ट आप इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो अब ये न्यूमेरिकल वैल्यूज जो रहती हैं उनको आपको करना है twelve into eleven into ten into nine into eight into seven factorial ही कर लीजिए आप, क्योंकि यहाँ सेवन फैक्टोरियल मिल जाएगा। और सिक्स फैक्टोरियल को लिख लीजिए six into five into four into three into two, seven factorial, seven factorial को कैंसिल कर लीजिए। उसके अलावा आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, जैसे फोर टू जा एट ये निकल गया, थ्री थ्री जा नाइन आप इसको ले लीजिए, ठीक है। और इसके अलावा सिक्स टू जा ट्वेल्व कर लीजिए, फाइव टू जा टेन कर लीजिए। तो आपकी जो वैल्यू आई वो कितनी आई, वन अपॉन कितना हो गया, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू टू जा forty four, forty four into three थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा twelve, one thirteen, one upon one thirty two, ये हमारी क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, है ना बच्चों। इसी तरीके से नेक्स्ट केस में भी आपको करना है, जो उसको भी आप कर सकते हैं। ये क्या पूछ रहा है, the boys and girls sit alternately. Alternately का मतलब क्या होता है, एकांतर क्रम। अल्टरनेट का मतलब क्या होता है, एकांतर क्रम में बैठे, जैसा कि इस पिक्चर में दिख रहा है, है ना। एक बॉय फिर एक गर्ल फिर एक बॉय फिर एक गर्ल, इस तरीके से। तो इसको भी हम लोग देख सकते हैं। ऐसा कोई इसमें कठिन काम तो है नहीं। अगर हमें ये करना हो कि ये बॉयज और गर्ल्स अल्टरनेट क्रम में बैठें, तो हम इसको मान लीजिए बॉय से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो boy and then girl, then boy and a girl, then again a boy, then a girl, एक, एक लड़का फिर एक लड़की, दो लड़कों के बीच में एक लड़की बैठे, तो ये इस तरीके से अरेंज हो सकता है। देखिए यहाँ पर जो है कितने बॉयज हैं, आप देखिए one two three four five six. अब देखिए ये अल्टरनेट बैठे हैं ना, पहला एक लड़का फिर लड़की फिर एक लड़का फिर एक लड़की, इस तरह से बैठे हैं ना। तो यहाँ पर बच्चों हम लोगों को अगर ये देखना हो कि कितने तरह से बैठेंगे, तो हम देखिए इसमें एक चीज कर सकते हैं। अगर अल्टरनेट बैठाना है तो बॉयज बॉयज आपस में इंटरचेंज हो सकते हैं, है ना। तो आप ये कह रहे हो केस वन, पहला केस ये है स्टार्टिंग विद अ बॉय, है ना, starting, starting, starting with a boy. हम एक लड़के से शुरू करें। Six boys can be arranged, छह लड़के या आपस में तो बदल सकते हैं ना स्थान, आपस में अगर लड़के लड़के बदल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, गर्ल्स और बॉयज अल्टरनेट ही रहेंगे। Can be arranged in factorial six further, और girls can be arranged in, कितने तरह से गर्ल्स बैठ सकती हैं, girls can be arranged in, arranged among themselves कहिए, है ना, एमंग देमसेल्व्स, आपस में ही इनको स्थान बदलना है। देखिए गर्ल्स आपस में स्थान बदलने तो कोई दिक्कत नहीं है, गर्ल्स की लोकेशन वही रहेगी। Then can be arrange among themselves, कितने तरह से आपस में लड़कियाँ स्थान बदल सकती हैं इन फैक्टोरियल सिक्स, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, six factorial into six factorial ways. लेकिन ये क्या है, केस वन है जिसमें स्टार्टिंग विद अ बॉय है, और ऐसे ही सेकेंड हो जाएगा स्टार्टिंग विद अ गर्ल। अगर लड़की से शुरू करते हैं, पहले अगर एक लड़की ले लेते और ऐसे शुरू करते तो ये होता गर्ल पहले बैठती, फिर बॉय, फिर गर्ल, फिर बॉय, ऐसे इस तरह से हम बैठा सकते हैं कि नहीं बैठा सकते हैं। G four, B four, G five, B five, है ना, जी सिक्स, बी सिक्स, ऐसे भी तो बैठा सकते हैं। तो ऐसे बैठाएँगे तो अगेन कितने हो जाएँगे, factorial six into factorial six ways. तो आप या तो ऐसे ही बैठाओगे या दोनों में से एक ही तरीका इस्तेमाल करोगे ना। तो total number of favourable ways जो है, अगर आप चाहते हो कि कुल कितने वेज हो गए, तो फेवरेबल वेज हमारे जो होंगे बच्चों, फेवरेबल वेज जो हमारे होंगे, है ना, फेवरेबल वेज क्या होगा हमारा, फेवरेबल वेज हमारा हो जाएगा डबल हो जाएगा ना, फेवरेबल वेज, फेवरेबल वेज हमारे हो जाएँगे दो गुना हो जाएगा, चाहे इसी को जोड़ दो आप, तो two times of six factorial into six factorial. और टोटल वेज कितना हो जाएगा बारहों को बैठाने का, टोटल वेज हो जाएगा ट्वेल्व फैक्टोरियल। तो प्रोबेबिलिटी हमारी क्या आ जाएगी, इसी का डिवाइड कर दीजिए, आ जाएगी आपकी प्रोबेबिलिटी। अगर हम अब प्रोबेबिलिटी की बात करें, है ना, तो इसको चलिए हम इसको <clears throat> अब यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, हम इसकी प्रोबेबिलिटी लिखने जा रहे हैं। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा इवेंट ए का, ये हो जाएगा दो गुना six factorial into six factorial upon twelve factorial, यही होगा। अब इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। अब सॉल्व करने में यही है numerically, twelve into eleven into ten into nine into eight into seven into six factorial और ऊपर two into six factorial into six factorial, ये इससे कैंसिल आउट कर दीजिए। अब देखिए टू इंटू सिक्स फैक्टोरियल को लिख सकते हो six into five into four into three into two into one upon twelve into eleven into ten into nine into eight into seven, है ना। तो आप इसको जो है सिंप्लीफाई कर सकते हैं, जैसे फोर टू जा एट यहाँ भी कैंसिल हो जाएगा, है ना, फाइव टू जा टेन ये हो जाएगा, और, अ, सिक्स टू जा ट्वेल्व ये हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, है ना, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। तो आपका जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, वन अपॉन, देखिए यहाँ क्या बचा, eleven cross two cross three, तो कितना हो गया one upon sixty six. Clear. तो ये है। तो इसमें क्या है, हमें परमुटेशन का इस्तेमाल करना है। अगर आपको ये नहीं मालूम है कि कैसे ये अरेंजमेंट होता है रो में अरेंजमेंट, तो इसके लिए आपको जानना पड़ेगा रो अरेंजमेंट। हाँ, पंक्ति व्यवस्था यह आपको मालूम होनी चाहिए। हमने आपको परमुटेशन में बताया है, ये केस भी बताया है, ठीक है, परमुटेशन में। और परमुटेशन में कैसे अरेंज कर सकते हैं, जैसे कि ये पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट में एम स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट एक साथ रहें तो आपको हमने बताया हुआ कि कैसे करना है, है ना। तो उसके लिए m factorial into n minus m plus one factorial ways में इसको हम अरेंज कर सकते हैं। हम चाहते तो इसको डायरेक्ट कर देते, बट आपको ये चीज़ स्पष्ट नहीं होता क्योंकि ये लेक्चर हम डायरेक्टली अभी यहाँ पढ़ा रहे हैं। परमुटेशन जो है आप में से जो लोग नहीं पढ़े होंगे उन लोगों के लिए ये चीज़ समझना मुश्किल होगा कि ये कैसे ऐसे हुआ, जैसे कि वो एक पर्टिकुलर मैंने ऑब्जेक्ट में कैसे बना लिया उसको, तो ये हमें परमुटेशन से सीखने को मिलता है, है ना, तभी तो ये हम लोग कर पाएंगे। ठीक, चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, seven students are to sit on one side, है ना, of a straight table. One side का मतलब एक तरीक, आप टेबल पे एक साइड ही में बैठते हो ना भाई, एक पक्ष दूसरा तरफ खाली रहता है, एक तरफ आप बैठते हो। तो seven students are to sit at one side of straight table, find the probability of two particular students sitting together. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है। अगर सेवन स्टूडेंट्स हैं, है ना, one two three four five six seven, मैं तो आपसे ये कहूँगा कि आपको खुद करना चाहिए। अब मान लीजिए दो पर्टिकुलर स्टूडेंट्स, है ना, दो पर्टिकुलर स्टूडेंट्स में मान लीजिए ये, ये एक, एक स्टूडेंट ये है, हम्म, और अगला स्टूडेंट मैंने मान लीजिए, आ, इसी से मार्क कर लिया, ये, ये दोनों मित्र हैं, मिस्टर ए मिस्टर बी, और ये दोनों साथ ही में बैठना चाहते हैं, और ये टोटल सात लोग हैं। देखिए one two three four five six seven, ये लोग एक टेबल पे बैठे हैं बच्चों, ठीक है, एक टेबल पे ये लोग बैठ गए हैं, ये लीजिए। लेकिन ये मिस्टर ए और बी साथ ही में बैठना चाहते हैं, तो कैसे, कितना, क्या संभावना है कि ये दोनों लोग साथ में बैठे। संभावना का मतलब होता है कि सात लोग गए, रो पे बैठ गए, मतलब एक टेबल पे बैठे, क्या चांस है कि ये दोनों साथ ही में बैठ जाएं। तो अब आप देखिए टोटल नंबर ऑफ वेज, अगर मतलब पहले तो आप ये समझ लीजिए कि इवेंट आपका क्या है, यहाँ पर इवेंट क्या है, ए क्या है, इवेंट that, है ना, event that mister A and B, mister A and B sit together, ये लोग साथ में बैठे, यही चाहते हैं आप, तो साथ में बैठते हैं। तो इसके लिए मैंने अभी आपको क्या बताया, अभी अभी जस्ट क्वेश्चन में मैंने आपको क्या बताया कि जो है जिनको साथ में बैठना है, मान लीजिए ये हैं दोनों लोग मिस्टर ए और बी, चलिए हम इन लोगों को एक साथ समझ लीजिए फेविकोल से जोड़ देते हैं, हैं, बाद में हालांकि इनको सेपरेट भी करना पड़ेगा, लेकिन अभी के लिए एक साथ कर लेते हैं, और रेस्ट जो लोग हैं उन लोगों को हम लोग क्या करते हैं, अलग कर लेते हैं। बाकी बचे पांच लोग, बाकी बचे पाँच लोग। अगर मैं इनको एक मान लूं, एक यानी जैसे स्टार मान लिया था मैंने, तो कुल कितने हो गए, one two three four five six, है ना। तो टोटल वेज कितने हो जाएंगे इनको अरेंज करने का, टोटल वेज हो जाएगा बेटा फाइव ये और प्लस वन ये, तो सिक्स लोग सिक्स तरीके सिक्स फैक्टोरियल वेज में बैठ सकते हैं। लेकिन इन दोनों को आपस में भी तो स्थान बदल सकते हैं। इसको भी अगर हम देखें तो फैक्टोरियल दो तरीके से ये म्यूचुअली बदल सकते हैं कि नहीं, पहले वाले केस को किया ना भी बिल्कुल सेम है। तो ये हो जाएगा टोटल वेज क्या, टोटल फेवरेबल वेज, मतलब टोटल वेज नहीं, टोटल फेवरेबल वेज, ठीक है, बल्कि टोटल वर्ड ही ना लिखें आप, टोटल वेज लिखने से कंफ्यूजन आपके दिमाग में क्रिएट हो जाएगा। टोटल नहीं मतलब फेवरेबल वेज, है ना। फेवरेबल वेज कितने हुए, factorial six into factorial two. और टोटल अगर आपको बैठाने का तरीका देखना है तो भैया टोटल कितने लोग हैं आपके पास, one two three four five six seven, तो टोटल वेज हो जाएगा सेवन फैक्टोरियल। अब बताइए प्रोबेबिलिटी की डेफिनेशन क्या कहती है, फेवरेबल वेज यानी ये six factorial into two factorial upon how much, seven factorial. तो सेवन फैक्टोरियल को क्या लिख सकते हो बच्चों, लिख सकते हो six factorial into two factorial upon seven into six factorial. इससे ये कैंसिल हो गया तो ये हो गया टू अपॉन सेवन। समझ में आया कि नहीं आया कि ये जो है आप टोटल तो सातों सात फैक्टोरियल से बैठ सकते हैं, है ना, लेकिन हमें दो को विशेष को साथ में बैठना बैठाना है तो इसके चांसेस हैं टू बाई सेवन। क्लियर? तो इस तरीके से ये हमारा जो है अगला क्वेश्चन हुआ। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा है तो परमुटेशन पे ही, लेकिन इस केस को हम लोग कहते हैं केस ऑफ डी अरेंजमेंट, है ना। डी अरेंजमेंट का केस है आपके सामने ये। तो डी अरेंजमेंट का केस में मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि जब N directed envelope, N addressed envelope या जो एन लिफाफे हैं, जैसे मान लीजिए आप जो है पत्र लिखते हैं, दस पत्र लिखा, दस लोगों के लिए के लिए लिखा, तो दसों का आप जो है एड्रेस लिखोगे ना, और दसों लिफाफों में दस पत्र डाल दिया, सबका अपना अलग अलग पत्र होगा ना। जैसे मान लीजिए आपने एक प्रधानमंत्री को लिखा है, एक राष्ट्रपति महोदय को लिखा है, एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को लिखा है उदाहरण के लिए, तो सबके लिए संबोधन अलग होगा, सबका मैटर अलग होगा, और आपने लिफाफे पर सबका एड्रेस लिख दिया और सबका लेटर लिख लिया। अब आप एट रेंडम बिना देखे हुए आप जो है क्या कर रहे हैं कि लिफाफों में जो है पत्रों को डाल दे रहे हैं बिना देखे। और आपसे कहा जाए कि बताइए क्या संभावना है कि कोई भी पत्र सही लिफाफे में ना जाए, यानी कहने का मतलब राष्ट्रपति वाले में प्रधानमंत्री का चला जाए, प्रधानमंत्री वाले में राष्ट्रपति का चला जाए, या जो है किसी दूसरे का चीफ जस्टिस का चला जाए और चीफ जस्टिस वाले में जो है प्रधानमंत्री चला जाए, ऐसे।
तब फिर क्या होगा, ये सब के सब क्या हो गए, गलत पते में चले गए। तो इस तरीके के केस को हम लोग कहते हैं डी अरेंजमेंट। क्या कहते हैं, डी अरेंजमेंट। तो इसी पर आधारित एक क्वेश्चन है और इसमें जो है पूछा जा रहा है कि तीन लेटर्स हैं और तीन लेटर लिए भी गए हैं और are written to different persons, तीन लोगों को लिखे गए, अभी जैसे समझा दिया मैंने, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस, और addresses on three envelopes are also written, और तीनों पर जो है एड्रेस भी लिखा गया है। फिर आपसे कह रहे हैं without looking at the address what is the probability that the letters are going into the right envelope, क्या संभावना है कि ये राइट इनवेलप में जाए। ये तो बड़ा सरल सवाल हो गया। हम तो सोच रहे थे कि भाई आप लोगों को जो है हम ये बता दें कि कोई भी लेटर सही लिफाफे में ना जाए। अब ये तो कह रहे हैं कि क्या संभावना है कि राइट इनवेलप में जाए, तो आसान सवाल बन गया। अच्छा अब ये बताइए, अगर इस क्वेश्चन को हमें करना हो, हम्म, तो आप बताइए अगर तीन लेटर हैं, ठीक है, एक दो तीन, ये तीन लेटर आपके सामने है, ये तीन लेटर है ना, मान लीजिए इन तीन लेटर, तीन इन्वेलप्स है ना। अब रेड वाला इन्वेलप ये है मान लीजिए, हाँ रेड वाले इन्वेलप की ये रही चिट्ठी, हम्म, ये आपने कुछ लिख रखा है इसमें, और उसके बाद येलो वाले इन्वेलप की चिट्ठी ये रही मान लीजिए, इसमें आपने कुछ ले रखा है। और फिर उसके बाद आपसे मैं कहूँ, अ, ब्लू वाले की, तो ब्लू वाले की चिट्ठी ये रही मान लीजिए, ये आपने ब्लू वाली चिट्ठी ले रखी है, ठीक है। हमारा ये कहना है कि रेड वाली चिट्ठी अपने लिफाफे में जाए, चलिए मैं इसको दूसरे कलर से लिख दे रहा हूँ, हाँ चलिए, रेड वाली चिट्ठी अपने लिफाफे में जाए, येलो वाली चिट्ठी अपने लिफाफे में जाए और ब्लू वाली चिट्ठी अपने लिफाफे में जाए। ये तो एक ही तरीके से हो सकता है। इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि what is the probability that the letters go into right envelope. अरे सारे लेटर सही इन्वेलप में जाए, इसका तो यही एक तरीका हो सकता है, दूसरा कोई तरीका हो थोड़ी सकता है कि आप जो है, जो आप रेड लेटर है, येलो लेटर है, ब्लू लेटर है, ये कोई और तरीके से आप डाल सकते हैं। रेड वाला रेड में ही जाएगा, येलो वाला येलो में ही जाएगा और ब्लू वाला ब्लू में, फॉर एग्जाम्पल। तो ये एक ही तरीका है, बाकी सारे तरीके तो गलत होंगे। मतलब गलत होने का मतलब यह है कि ऐसा होगा कि हो सकता है कि रेड वाला तो रेड में जाए पर येलो वाला ब्लू में चला जाए और ब्लू वाला येलो में चला जाए, ऐसा हो सकता है। तब तो वो सारे लेटर सही लिफाफे में नहीं जाएँगे। तो हम लोग ये देख लेते हैं कि कुल मिलाकर के लिफाफों में लेटर कितने तरह से डाले जा सकते हैं। तो तीन लेटर तीन लिफाफे है ना, इसका सीरियल कर लो, पहला, दूसरा, तीसरा लिफाफा, और ये पहला लेटर, दूसरा लेटर, तीसरा लेटर, ऐसे समझ लीजिए। तो अगर आपको इसे जो है क्रम से डालना हो तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि पहला, दूसरा, तीसरा, ये मान लीजिए ये, ये जो है इसको हम फिर से बना लेते हैं।
जैसे मान लीजिए कि आपके पास तीन लेटर्स हैं, तो तीन लेटर्स को हमने समझ लीजिए कि तीन ब्लॉक में बना रखा है, ये तीन ब्लॉक हैं और तीन लेटर्स जो आपके हैं वन टू थ्री हैं। हाँ, मान लीजिए पहला वाला ब्लॉक ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। अगर मैं रेंडमली इनको बैठाना चाहूँ वन टू थ्री, या इसको ए बी सी समझ लीजिए एक सेकेंड के लिए, ठीक है, कि आप ये समझिए कि ये ए बी सी हैं, जो, जो लेटर्स हैं उनके नाम आप ए बी सी समझ लीजिए। जो ये ए बी सी हैं इनको बैठाना हो तो अगर सही क्रम मान लीजिए ए का वन है, बी का टू है, सी का थ्री है, तो, तो एकदम सही क्रम है, लेकिन बैठने के तो इनके कोई भी क्रम हो सकते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ वेज जो है अगर आप जानना चाहें, टोटल नंबर ऑफ वेज है ना, इन विच, जिसमें ये तीन लेटर तीन इनवेलप्स में डाले जा सकते हैं, in which three letters can be inserted, can be inserted, यानी इंसर्ट करने का मतलब होता है इसमें प्रेषित करना, इंसर्टेड यानी डाल देना उसमें लिफाफे में, इनटू थ्री इनवेलप्स, तीन इनवेलप्स में अगर तीन लेटर को डालना है तो यह होगा थ्री फैक्टोरियल, ये अरेंजमेंट हो गया। हाँ, और all the letters go into right envelope, all the letters, सारे letters go into right envelope, go into right envelope, right envelope में ये चले जाएं, तो इसका तो भैया एक ही तरीका है। तो अगर आपसे कोई पूछे, पूछे प्रोबेबिलिटी that है ना इवेंट ए टेक प्लेस, तो ये हो जाएगा वन अपॉन फैक्टोरियल थ्री यानी वन अपॉन सिक्स। कहने का मतलब क्या है, एक ही तरीका सही है, फेवरेबल है, और फैक्टोरियल तीन तरीके से आप इसको लिफाफों में डाल सकते हैं, तो वन अपॉन सिक्स वेज ही हुआ है ना। और अगर आपको थोड़ा सा मैं कहूं परेशान करने वाली जरा सी बात, तो अगर यही क्वेश्चन में कह दूं कि find the probability that the letters go into right envelope के बजाय ये कह दिया जाए क्वेश्चन में कि find the probability that no letter, no letter goes into, goes into right envelope, ये अगर कह दें तब क्या करोगे? इस क्वेश्चन को अगर हम कह दें कि कोई भी लेटर सही लिफाफे में न जाए तब क्या होगा? तो ये आपको पता होना चाहिए कि कोई भी लेटर सही लिफाफे में ना जाए इसके कितने तरीके होंगे। तो बच्चों इसके तरीके होंगे, देखिए मैं आपको बता दूं, इसके तरीके आपको यह पता होना चाहिए कि अगर यन ऑब्जेक्ट्स हैं यानी यन एड्रेस्ड इन्वेलप है, मैं आपको जो है ये इंपॉर्टेंट फार्मूला लिखवा दे रहा हूं कि if n addressed envelopes, if n addressed envelopes, अगर n addressed envelopes है ना, आर एड्रेस्ड इन्वेलप का मतलब डायरेक्ट है, आर इंसर्टेड हाँ with n letters, n letters, then the number of ways, then the number of ways, तब ऐसे कुल तरीके in which, in which no letter, no letter goes into right envelope, कोई भी लेटर सही इन्वेलप में ना जाए, ये बच्चों होगा n factorial into one minus one upon one factorial plus one upon two factorial minus one upon three factorial plus one upon four factorial minus one plus minus one की power n one upon n factorial, ये होगा। ये आपको, ये इसका फार्मूला है, ये हमने आपको <clears throat> परमुटेशन में बताया, ठीक है, बट यहाँ मैं आपको रिकॉल कर रहा हूँ। अगर यही सवाल आपसे कहा होता कि तीनों लेटर सही लिफाफे में न जाए तो एन की जगह तीन रख देते तो वेज हो जाते थ्री फैक्टोरियल, मतलब तीन लिफाफे अगर गलत, सारे गलत लिफाफे में चले जाए तीनों, तो three factorial into one minus one upon one factorial plus one upon two factorial minus one upon three factorial, इतने तरीके हो जाते हैं अगर एन बराबर थ्री है। आप सवाल भी लगा सकते हैं बराबर तीन फैक्टोरियल, वो भी मैं करा दे रहा हूँ, one minus one plus half minus one by six हुआ बच्चों, वन से वन कट गया, और अब आपका हो गया ये six into half minus one upon six, LCM हो जाएगा सिक्स, टू थ्री जा six minus one, two by six, six into two by six, six six से सिक्स कट गया। दो ही तरीके ऐसे हो सकते हैं जिसमें कोई भी लेटर सही लिफाफे में ना जाए। तो प्रोबेबिलिटी जो है इसकी हो जाएगी कितनी इस घटना की, टू अपॉन थ्री फैक्टोरियल, यानी वन बाई थ्री। भाई सारे वेज तो उतने ही रहेंगे ना, तीन लिफाफों को तीन एड्रेस लिफाफों में तीन लेटर फैक्टोरियल थ्री तरीके से ही तो आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो ये आपका हो जाएगा, देखिए one minus one plus one by two factorial one by two, one by six, और इसका हो जाएगा one by two minus one by six, two और सिक्स का एलसीएम सिक्स, टू थ्री जो सिक्स, और यहाँ पर वन ही रहेगा, तो टू बाई सिक्स, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया। दो तरीके ही ऐसे हैं जिसमें तीन एड्रेस लिफाफों में तीन लिफाफों को डाला जाए तो कोई लिफाफा सही जो है एड्रेस वाले लिफाफे में नहीं जाएगा। तो इसका फार्म, इसका जो प्रोबेबिलिटी है वो यही हुआ, फेवरेबल वे जब टू आ जाएगा अपॉन सिक्स, ये ध्यान रखिए, तो इसका हो जाएगा वन बाई थ्री। और वहाँ आंसर कितना आया था, सारे लिफाफे सही एड्रेस वाले में जाए वन बाई सिक्स, ठीक है, ये रहा। इसी तरीके से आपका नेक्स्ट।
क्वेश्चन है यहाँ। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं कि problems based on set theory के अप्रोच है, जहां आपको सेट थियरी की यूज की आवश्यकता होगी। देखिए इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि a student is being selected from a class of 100 students, 100 students की क्लास है, उसमें से एक छात्र को निकाल लिया जाता है। Of which 55 students have passed in mathematics, 55 तो मैथमेटिक्स में पास हो गए, and 67 have passed in physics, और 67 लड़के किस में पास हुए, फिजिक्स में। Then find the probability that the student selected is passed in physics only, केवल फिजिक्स में पास होने वाले छात्र के बारे की बारे में पूछ रहा है, उसकी प्रायिकता क्या होगी। तो बच्चों अब इसको जो है देखने के लिए देखिए <clears throat> मैं आपसे ये कहूंगा कि आप पहले वेन डायग्रामेटिकली देखिए। अगर हमारे पास एक, आ, एक क्लास है तो उस क्लास में देखिए, उस क्लास में 100 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। क्वेश्चन में जो है जो कह रहा है कि 100 स्टूडेंट हैं और इसमें जो है 100 स्टूडेंट में 55 छात्र मैथ में पास हुए, 67 छात्र फिजिक्स में पास हुए हैं, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले इस चीज़ को देख लेते हैं कि <clears throat> पहले तो हम इसको जो है यहाँ पे चलिए बना रहने दीजिए। तो मैथमेटिक्स वाला जो सेट है, है ना, मैथमेटिक्स वाला जो सेट है उसको हम लोग देखिए बना लेते हैं। मैथमेटिक्स वाले सेट को हम लोग ये बना लेते हैं इस कलर से, ये मैथमेटिक्स है, और एक हम लोग बना लेते हैं फिजिक्स वाला सेट, ठीक है। कितने लड़के जो है आपके दिखाई दे रहे हैं मैथमेटिक्स फिजिक्स में, कितने लड़के पास दिखाई दे रहे हैं, 67, और 55 किसमें पास हो रहे हैं, मैथमेटिक्स में। तो मैथमेटिक्स में जो है 55 स्टूडेंट्स पास हुए हैं। हम्म, तो इसको मैथमेटिक्स कर लेते हैं, इसको फिजिक्स कर लेते हैं। तो मैथमेटिक्स में पास होने वाले लोग हैं 55 और फिजिक्स में पास होने वाले लोग हैं 67, यही ना, ठीक। और टोटल जो है ये अब चूंकि नहीं बताया गया है कि जो है कोई ऐसे भी तो नहीं है जो दोनों में फेल हो, तो हम हमें नहीं दिया जाएगा, तो हम ये मान लेंगे कि मैथमेटिक्स या फिजिक्स में मिला के कुल 100 लोग होंगे। अच्छा, तो सबसे पहला काम तो ये कर लिया जाए कि ये दोनों में पास होने वाले कितने हैं। जब तक हम ये नहीं निकाल लेंगे ये हमको नहीं पता चलेगा कि मैथ और फिजिक्स में पास होने वाले लोग कितने हैं। तो फार्मूला जो है जो इसका है आ, सेट थियरी में कार्डिनल प्रॉपर्टी का, वो क्या है, N A union B equals to N A plus N B minus N A intersection B, ये पढ़ा ना आपने। तो 100 ये लोग हैं जो मैथ या फिजिक्स पढ़ते हैं, ये आपको दिया है 100 बराबर मैथ में 55 लोग हैं, फिजिक्स में 67 लोग हैं, और इसमें एक्स मान लिया जाए तो ये कितना हो जाएगा, एक्स बराबर कितना हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा सेवन फाइव ट्वेल्व और five one six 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 twelve one twenty two minus hundred is equal to twenty two. इसका मतलब 22 लोग ऐसे हैं जो कि जो मैथ और फिजिक्स पढ़ते हैं, है ना। और आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है कितने लोग ऐसे हैं जो लोग केवल फिजिक्स पढ़ते हैं, अब देखिए केवल फिजिक्स पढ़ते हैं, अगर इसकी आप बात करेंगे तो केवल फिजिक्स में, अब यहाँ पे फिजिक्स में टोटल 67 थे, अगर 22 लोग यहाँ हैं, इसमें 22 लोग हैं, तो कितने लोग केवल फिजिक्स वाला हिस्सा कौन सा है, वो यही वाला हिस्सा है ना। हाँ, यानी हमें अगर ये जानना है कि जो लोग फिजिक्स पढ़ते हैं और मैथ नहीं पढ़ते, फिजिक्स पढ़ते हैं मैथ नहीं पढ़ते, उसका मतलब है फिजिक्स वाले में से मैथ और फिजिक्स दोनों पढ़ने वाले लोगों को निकाल दें तो ओनली फिजिक्स वाले लोग आ जाएँगे, ओनली फिजिक्स वाले लोग आ जाएँगे। तो ओनली फिजिक्स वाले लोग कैसे मिलेंगे, कुल फिजिक्स पढ़ने वालों में से दोनों का हिस्सा निकाल दीजिए, तो यही तो हुआ ओनली फिजिक्स, ओनली फिजिक्स, यानी इसको कहते हैं फिजिक्स में से मैथ वाला निकाल दीजिए आप। तो भैया ये हुआ फिजिक्स पढ़ने वाले लोग 67 और दोनों पढ़ने वाले लोग 22, तो 7 में से 2 गया 5, 6 में से 2 गया 4, 45। 45 लोग ही ऐसे हैं ना जो केवल फिजिक्स पढ़ते हैं, है ना। ओनली फिजिक्स कितने लोग पढ़ते हैं, 45। अब एक छात्र तुम चुनते हो टोटल 100 में से, तो 45 में से अगर कोई एक छात्र लिए तो केवल फिजिक्स पढ़ने वाला छात्र मिला, तो आपकी जो प्रोबेबिलिटी हुई that physics पढ़ता हो मैथ ना पढ़ता हो, उसकी संख्या होगी, उसका प्रोबेबिलिटी होगी 45 में से कोई एक निकले, फोर्टी से five C one upon hundred C one, यानी पैंतालीस बटे सौ, और इसका कितना आंसर आ जाएगा फोर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड का। हम्म, आप इसे 5 से कैंसिल कर सकते हैं, फाइव नाइन जो फोर्टी फाइव, फाइव ट्वेंटी जो हंड्रेड, तो नाइन अपॉन ट्वेंटी इसका आंसर होगा। क्लियर? तो ये जो है सेट थियरी के अप्रोच पर है। अब आप देख सकते हैं कि हमने आपको इसलिए ये सब बताया कि देखिए जब आप प्रोबेबिलिटी थियरी के क्वेश्चन करते हैं तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस मिलते हैं, है ना, और उनको करने के लिए आपको जो है परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी और, अ, सेट थियरी, इन सब का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, इसी प्रकार से <clears throat> आप देखिए सेट थियरी पर अगला क्वेश्चन है, करें in a certain population 10% people are rich, 5% people are famous, है ना, and 3% are rich and famous. Find the probability that person picked at random from the population is either famous or rich, but, uh, but not both, है ना। अब either famous or rich but not both का मतलब क्या हुआ कि भैया वो रिच हो, जैसे मान लीजिए कि यहाँ हमने बनाया है ये रिच है ये पुअर है, ये कह रहे हैं रिच हो या पुअर हो चलेगा, लेकिन रिच और पुअर ना हो, ये चाहते हैं। तो सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि रिच या पुअर कितने लोग हैं। अगर हमसे ये पूछा जाए कि कितने लोग भैया रिच हैं कितने लोग कितने लोग रिच या पुअर हैं, तो आप कहोगे जितने लोग रिच हैं प्लस जितने लोग पुअर हैं माइनस जितने लोग रिच और पुअर हैं, इन दोनों को पहले देख लें, यानी यूनियन बी से। तो आपने रिच कितने लोगों को बताया है, देखिए ten percent of the people rich है, फाइव परसेंट आर फेमस है। रिच और यहाँ पे हमने पुअर लिख दिया है, बेसिकली जो है ये पुअर के बजाय फेमस है, रिच एंड फेमस है, ठीक है। बाई मिस्टेक इसको पुअर लिखा गया है, ये बल्कि फेमस है। तो यह समझ लो जो रिच है वो फेमस होंगे, पुअर कहाँ से होंगे। और रिच और पुअर का कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता है कि कुछ लोग रिच हों और पुअर भी हों। ऐसे कोरोना में ऐसा हो गया है कि रिच और पुअर भी हो गए, लेकिन रिच और पुअर का कॉम्बिनेशन बता बड़ा एक्सक्लूसिव कॉम्बिनेशन हो जाता कि रिच एंड पुअर। हम्म, चलो दर्शन तो पढ़ाना नहीं, नहीं तो हम उसको भी बता सकते हैं कि रिच रिच लोग पुअर कैसे हो सकते हैं। बट अभी आपके क्वेश्चन के हिसाब से यहाँ फेमस लिखा हुआ है तो उसको आप फेमस समझ लीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो हमारा है कुल मिलाकर के, इसको आप पी को, पी को आप एफ समझ लीजिए, रिच, रिच है और रिच या फेमस है, तो चलिए ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिंबल है। तो अब आप बताइए रिच या फेमस लोगों की संख्या चाहिए, तो रिच कितने लोग थे इसमें, रिच लोगों की संख्या कितनी थी, टेन परसेंट, ठीक है, और फाइव परसेंट फेमस थे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं टेन परसेंट, हम्म, और टेन परसेंट का मतलब टेन अपॉन हंड्रेड, बल्कि आप ये प्रोबेबिलिटी में ही आपका कन्वर्ट हो जाएगा, सीधे आंसर प्रोबेबिलिटी में आ जाएगा। फेमस कितने लोग थे, फाइव परसेंट थे, और दोनों कितने थे, दोनों थ्री परसेंट थे। I have seen it, three percent are rich and famous, तो three percent are rich and famous, तो इसको माइनस थ्री परसेंट कर लीजिए, तो बल्कि ये आपका सीधा प्रोबेबिलिटी दे देगा, क्योंकि देखिए ये परसेंट में दे रहा है ना, तो हमारा तो सीधे यहाँ पर probability that they are rich are famous अगर इसकी बात करें तो ये हो जाएगा fifteen minus three twelve upon hundred, समझ गए। तो आ, ये ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, फोर थ्री जो twelve, four twenty five hundred, three by twenty five, ये आ गया तुम्हारा probability that they are either rich or famous. अब इसमें से कह रहे हैं कि रिच और फेमस होने को निकाल दिया जाए, तो चलिए रिच और फेमस होने के लिए अगर हम इसको निकाल दें, जो रिच या फेमस है पर रिच और फेमस नहीं है, देखिए ये क्या कह रहे हैं लास्ट में, क्या बोल रहे हैं कि कह रहे हैं कि probability that find the probability that a person picked at random from the population is either famous or rich but not both, है ना। तो ये बहुत ही क्लियर है कि आइदर फेमस आर रिच, तो ये ये वाले हिस्से का हो भैया, या तो रिच हो और या फेमस वाले का हो, इसका ना हो, तो आप टोटल में से इसको निकाल लीजिए क्योंकि इसका सबसेट है। तो ये रिच या और फेमस होने के तीन परसेंट चांस है, वो तो यही है, तो आपका यहीं से सीधे आ जाएगा probability R union F minus probability R intersection F, तो ये सीधे हो जाएगा आपका बल्कि आप ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड से कर लीजिए, twelve upon hundred minus three upon hundred सीधे नाइन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। बस ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड तुम्हारा हो गया, ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड को ही तो आप थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव लिखे हैं, ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड ही हमारा थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव है, तो हमने ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड लिख दिया। जो रिच या फेमस है इसमें सब आ गए, रिच या फेमस में सब आ गए, ये ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड है। और जो बीच वाला हिस्सा है जिसमें केवल रिच और फेमस लोग हैं, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाले लोग हैं थ्री परसेंट, ठीक। तो ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड में से इनको निकाल दोगे थ्री परसेंट लोगों को, तो जो शेष होंगे या तो वो रिच होंगे या फेमस होंगे, दोनों नहीं होंगे, तो ये हो जाएगा नाइन अपॉन हंड्रेड, यही आपका आंसर हुआ, ठीक है। Is that clear? तो ये है। अब इसी तरीके से आपका ये question probability A equals to half दिया है, probability B equals to one by three दिया है, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी भी दिया है। आपसे पूछ रहे हैं probability A complement intersection B complement, ये आपके लिए होमवर्क है। बताइए सेम है आपको probability A complement intersection B complement, ये जो है हमने आपको बताया है, ये है ए यूनियन बी का whole complement De Morgan law से equals to one minus probability A union B, और प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी के लिए मसाला यहाँ रखा है, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक probability A plus probability B minus probability intersection B निकाल दो तो प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी हो जाएगा, वन में से सब्ट्रैक्ट कर लोगे तो ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए ये है, आज के लिए इतना ही। आप लोगों को हमने जो है कोशिश किया कि जो भी डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स बन सकती हैं थियरी ऑफ प्रोबेबिलिटी पर, क्लासिकल अप्रोच पर, without conditional probability, independent event and Bayes theorem and etcetera, इस पर आपको हमने इतना बताया। उम्मीद है कि आपको समझ, समझ में आया होगा। अगले टर्न पर हम लोग कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, इंडिपेंडेंट इवेंट, इन सब पर बात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।